मठादीस और माफिया में कोई ज़्यादा फर्क नहीं होता अपने संसकार के अनरूप धर्माचारियों को ये माफिया बोलते हैं आप डिक्स्नरी उठा के देख लो बैट डिक्स्नरी तो आपको भी उठा के देखने पड़ेगी मठादीस और माफिया में कोई ज़्यादा फर्क नहीं होता नहीं अगर आप डिक्स्नरी उठा के देख लो बैट डिक्स्नरी तो आपको भी उठा के देखने पड़ेगी और ये सूची ये जो ये जो जानकारी आप मुझ से ले रहे हैं जो मुझ से कह रहे हैं सरकार ने खुद जारी किये हैं कई अख़वारों ने खुझ जारी कियें वो नाम वो नम्मर्स तो जो हमारे साथ ही हैं पूछ रहे थे बताओ उसमें पीडिये परिवार के लोगे साथ से लेके सत्ता परसेंट लोगा इंकाउंटर हुआ है कर नहीं हुआ है और जो 42 अन्मे दिखा रहे हैं अगर आकड़ा और डाटा ठीक है तो सबसे ज़्यादा फेक इंकाउंटर अगर किसी के हुए तो पीडिये के परिवार के लोगों के हुए यह तो सरकार खुद दे दिखा रही है यह कोई मेरे आकड़े नहीं है इन लोगों को जब भी जनता जनारदन ने सक्ति दिया है तो इन्हों ने उस सक्ति का दुरुपियोग किया है वेसे ही जैसे किसी कालखंड में भस्मा सुर ने किया था आपकी तागत से ही आपकी आस्ता पर प्रहार अगर केंद्र में कॉंग्रेस की सरकार हिंदों को दबाने के लिए सांप्रदाइग विरोधी कानू लाने का काम कर रही थी देश में राम सेतु को तोड़ने का कारे कर रही थी अयोग्या में राम मंदिर के मार्ग में बादग बन रही थी देश के अंदर कस्मीर में अगरबात को पन पा रही थी देश की सुड़कसा में सेल लगाने का काम कर रही थी तो समाजवादी पाल्टी भी तो उसी के नक्से कदम पर चल लही थी उसी नक्से कदम पर चल लही थी गुंडा गिर्दी की चरम अराजगता की चरम हर दूसरे तीसरे दिन एक दंगा और माफिया के साथ इनके रिष्टे और समाजवादी पार्टी तो ये माफिया और अपरादियों के सामने दुर्दान तो माफिया और अपरादियों के सामने नाख रगड़ते थे और अपने संसकार के अनरूप धर्माचारियों को ये माफिया बोलते है इनकी प्रविर्टी तो देखो आरंग जेब की आत्मा सच्मुच इनके अंदर घुस्चुकी है आरंग जेब की आत्मा इस कदर घुस्चुकी है कि भारत की धर्म और संस्कृति के प्रतीक धर्माचारियों के यह माफिया कहते है और जो संगठित अपराद में लिप्त थे भूमापिया, बनमापिया, पसोमापिया या संगठित अपराद में सनलिप्त मापिया को के सामने ये लोग घटना टेक करके ना करगड़ने का काम करते थे